Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9th.
देखिए, अजमेर में माहेश्वरी पब्लिक स्कूल है। इस माहेश्वरी पब्लिक स्कूल के अंदर आज नौवीं और जो ग्यारहवीं कक्षाएं हैं उनके छात्र छात्राओं की पूरक परीक्षाएं आयोजित करवाई जा रही थी और उसी की सूचना जिला शिक्षा अधिकारी को और किशनगंज थाना पुलिस जो है उनको किसी ने दी और उसके बाद में यहाँ पे तमाम आला अधिकारी, जिला शिक्षा अधिकारी के यहाँ से एक टीम और उसके साथ में किशनगंज थाना पुलिस मौके पर पहुंची है। साफ तौर पर, स्पष्ट तौर पर आज माहेश्वरी पब्लिक स्कूल ने जो कोविड नाइन्टीन के नियम इस समय राजस्थान में और पूरे देश के अंदर लागू हैं, उन तमाम नियमों की धज्जियाँ उड़ाते हुए नज़र आए हैं। एक तरीके से जो तमाम छात्र छात्राएँ हैं, जो बच्चे हैं, उनके महामारी के अंदर उनके जीवन को लेकर किसी प्रकार की सारी तमाम चिंताओं को नज़रअंदाज करते हुए ये जो पूरक परीक्षाएं हैं उसका आयोजन कराना वो स्पष्ट तौर पे ये दिखाता है कि आखिरकार बच्चों की सुरक्षा व्यवस्था और स्वास्थ्य को लेकर कितना लापरवाह रवैया है स्कूल का, ये एक यहाँ पर नज़र आता है। और इसी बात को लेकर यहाँ पर किसी ने जब सूचना जिला शिक्षा अधिकारी को दी और उसके साथ में किशनगंज थाना पुलिस को दी, तो दोनों ही टीमें यहाँ पर पहुँची हैं। उसके बाद पुलिस ने यहाँ पर जो परीक्षा आयोजित हो रही थी उसको रुकवा दिया है। तमाम जो छात्र छात्राएँ थी उनको घर पर भिजवा दिया है। उसके साथ ही एक जो, जो जानकारी इस वक्त हमारे हाथ लगी है उसके मुताबिक जो जिला शिक्षा अधिकारी हैं उन्होंने अपनी एक टीम को यहाँ पर भेजा था और वो टीम अब इस पूरे मामले की जांच कर रही है और उस जांच के बाद ही ये फैसला लिया जाएगा कि आखिरकार माहेश्वरी पब्लिक स्कूल की इस पूरी जो पूरक परीक्षा का आयोजन यहाँ पर चल रहा था इसको लेकर कितनी बड़ी लापरवाही है, क्या कार्रवाई कोविड नियमों के तहत स्कूल के ऊपर करनी है। क्योंकि यहाँ पर जब किशनगंज थाना पुलिस पहुंची थी तो पुलिस ने इस बात की पूछताछ भी यहाँ पर की थी कि क्या इस पूरे मसले पे किसी से किसी प्रकार की अनुमति प्रशासन से ली गई है या नहीं ली गई है। और उसमें ये जानकारी MTTV India के हाथ भी लगी है कि माहेश्वरी पब्लिक स्कूल ने इस पूरक परीक्षा के आयोजन के लिए किसी प्रकार की कहीं से भी कोई अनुमति जिला प्रशासन की ओर से नहीं ली थी। और यही बात है जो कोविड नाइन्टीन के जो नियम हैं, लॉकडाउन के जो नियम हैं, क्योंकि स्कूल और कॉलेज और जो कोचिंग इंस्टीट्यूट है उनको किसी प्रकार की रियायत नहीं दी गई है, राहत नहीं दी गई है। ऐसे में स्कूल खोलकर बच्चों को स्कूल बुलाकर उनकी परीक्षाएं, जो पूरक परीक्षाएं हैं उसका आयोजन करवाना, ये स्पष्ट तौर पे दिखाता है कि कोविड नाइन्टीन के नियमों की धज्जियां किस प्रकार से स्कूल का जो प्रशासन है उन्होंने उसने उड़ाई है। और इस बात की जांच पड़ताल लगातार चल रही है। जिला शिक्षा अधिकारी ने एक टीम को टीम का गठन कर दिया है। वो टीम इस पूरे मामले की जांच करेगी और उसके साथ किशनगंज थाना पुलिस भी उस जो विभागीय जांच है उस जांच के बाद ही कोई फैसला ले पाएगी। अगर विभाग ये जांच के दौरान स्कूल के खिलाफ किसी प्रकार का मामला दर्ज होने की बात होगी तब मामला दर्ज किया जाएगा। लेकिन अभी फ़िलहाल कोविड-19 के नियमों का उल्लंघन करने पर किसी प्रकार का कोई मामला किशनगंज थाने में दर्ज नहीं हुआ है। लेकिन इतना ज़रूर है कि जिला शिक्षा अधिकारी की ओर से जो टीम का गठन किया गया है, जो टीम यहाँ पर आ जाई थी, वो टीम अपनी जांच रिपोर्ट ज़रूर बनाएगी, वो टीम यहाँ पे जांच करेगी और पूरे मामले के अंदर जो जांच रिपोर्ट है वो विभाग को सौंपी जाएगी। और उसके बाद में क्योंकि इस पूरे मामले पर सीधी नज़र अब राजस्थान के शिक्षा मंत्री को भी इस पूरे मामले की जानकारी दी जाएगी, उनकी भी निगाहें रहेंगी और उसके बाद कोई फैसला हो सकता है कि आखिरकार स्कूल के खिलाफ कोई कार्रवाई करनी है या फिर नहीं करनी है। लेकिन आज जब पुलिस किशनगंज थाना पुलिस स्कूल में परीक्षा आयोजन के दौरान पहुंची थी तो उस दौरान आधे छात्र जो हैं वो घर जा चुके थे, क्योंकि पुलिस से पहले यहाँ पे जिला शिक्षा अधिकारी की टीम पहुँच चुकी थी और उसके साथ में जो बचे हुए विद्यार्थी यहाँ पर थे उन तमाम विद्यार्थियों को घर भेजा गया। और उसके बाद पुलिस ने जब मामले की जांच की, पड़ताल की तो उसके बाद यहाँ पर प्रिंसिपल क्योंकि MPS के नहीं थे, लेकिन वाइस प्रिंसिपल जब यहाँ पर थे तो उनसे पूछताछ के दौरान उन्होंने साफ तौर पर पुलिस को ये कहा है कि CBSC के नियमों के तहत ही वो जो पूरक परीक्षाएं हैं उसका आयोजन यहाँ पर करा रहे थे। लेकिन सबसे गंभीर बात है कि आखिरकार राजस्थान में इस तरीके से, क्योंकि ये पहला मामला है कि पहली कोई स्कूल इस तरीके से है जिसने स्कूलों के अंदर बच्चों को बुलाकर परीक्षाओं का आयोजन कराया है, परीक्षाओं को यहाँ पे लिया जा रहा था और ये सीधे तौर पर जो कोविड-19 के नियम है उन नियमों की धज्जियाँ और लॉकडाउन का नियमों का उल्लंघन साफ तौर पर नज़र आता है। खैर, इस पूरे मामले पर जिला शिक्षा अधिकारी को क्या जांच रिपोर्ट आती है उसके बाद ही ये तय हो पाएगा कि क्या स्कूल के खिलाफ कोई जो नियम है, नियमों के उल्लंघन का कोई मामला होगा दर्ज या नहीं होगा और क्या किसी प्रकार की विभागीय कार्रवाई यहाँ पर की जाएगी।
हाँ, माहेश्वरी पब्लिक स्कूल में आज सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम होने की सूचना मिली थी, जरिए टेलीफोन मिली थी, उस पर हम वहाँ गए थे, लेकिन तब तक एक जिला शिक्षा अधिकारी द्वारा जो टीम भेजी गई थी वो वहाँ पे उपस्थित थी। उनने एग्ज़ाम कराने से उनको मना किया, इस कारण से कई आधे बच्चे चले गए थे और आधे बच्चे वहाँ से जा रहे थे। उन्होंने एग्ज़ाम जो करना था माहेश्वरी पब्लिक स्कूल प्रशासन ने वो कैंसिल कर दिया था। तो इसके बाद में प्रिंसिपल साहब का पता किया तो प्रिंसिपल साहब वहाँ मौजूद नहीं थे और जिला प्रशासन द्वारा जो भेजी गई टीम थी वो अपनी जांच रिपोर्ट देगी। जांच रिपोर्ट आने के बाद में क्या कार्रवाई होगी वो उस रिपोर्ट पे पे तय करेगी।
तो सर ये क्या बिना अनुमति एग्जाम करा रहे?
इन्होंने जब वाइस प्रिंसिपल से पूछा गया कि सप्लीमेंट्री एग्जाम क्यों कराई जा रही थी तो उन्होंने कहा कि CBSC बोर्ड की जो गाइडलाइन है उसके आधार पर हम एग्ज़ाम कंडक्ट करा रहे थे।